सूत्र बताते हैं कि 21 माई को आनंदी बेन पटेल के नाम का एलान हो सकता है यही वो दिन होगा जब नरेंद वोधी अप्चालिक तौर पर राज सीम का पद छोड़ेंगे और कहा यह जा रहा है कि बैठक में पैसा लिया जाएगा आनंदी बेन पटेल का नाम सबसे आगे चल रहा है गुजरात के अगले सीम के तौर पर 21 माई को आनंदी बेन पटेल के नाम का एलान हो सकता है 21 माई को ही गुजरात के सीम का पद छोड़ सकते हैं नरेंद वोधी और उसी दिन माना यह जा रहा है कि बैठक होगी और बैठक के बाद आपचारिक एलान इस बात का हो सकता है और इसमर अपडेट के लिए रुख करेंगे हमारे समयाता अभिशेक शर्मा हमारे साथ जुर गये है अभिशेक किस तरह की जानकारी मिल पा रही है कितनी गुंजाश लगती है कि आपचारिक एलान 21 माई को ही हो जाएगा आनन्दी बेन पटेल के नाम का देखिए इसके तंभावना अधी जिताई जा रही है सुत्रों के खर्माने तो आनन्दी बेन पटेल का नाम लगबं लगबं से हो गया है कि देखिए जिसर से जो यहां के ओपी वासूर है तभारी गुजरास के वह लगतार यहां पर बने वेसे हला कि अब वो गुजराजसान करी ने कर लेहां कर दो परच्छव अदर यहां पर पहुंचेगा तो जहीं से बात है कि इसका एलान एकिस कारी को होनी सी जानकारी मिल रही है और इसलिए लगबं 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 लिए ज़िए जिसर से पहली पसंद इसको अनदीमन पटेल पूल के लिए है और यह ज़िए जब लबबं लबं लेकिन अभी भी कई सारे इसे नाम है साथ-पांट भोके नाम चल रहे है उसके दूसरा नाम चल रहा है मताया यह भी जा रहा है कि बूपें निस्टिंग चुड़ासमा उनका भी नाम चल रहा है वह भी बन सकते हैं काई लो गचान थाल